Hello friends, welcome to CS centre. आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो करंट अफेयर्स में रही गवर्नमेंट की scheme. गवर्नमेंट की scheme को लेकर के हम जो कि स्टैटिस्टिक्स पार्ट से फिर उसका जो कि आउटकम क्या होगा हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, वेलफेयर के लिए, और गवर्नमेंट की पॉलिसी किस तरह से इन्फ्लुएंस करती है हमारी जो वेलफेयर scheme होती है उनको लेकर के हम डिस्कस करेंगे। आज का topic direct benefit transfer, DBT जिसको बोलते हैं। सबसे पहले अगर DBT के बारे में जानना हो तो बेसिक सा एग्जांपल ले लीजिए कि गवर्नमेंट का जो कोई भी scheme चलाई गई हो, सीधे जो कि उसका बेनिफिट किस जिस बेनिफिशियर हो उसके अकाउंट में जाए। सपोज करिए प्रधानमंत्री मोदी कोई scheme चलाते हैं और रामलाल या फिर श्यामलाल कोई व्यक्ति है, इसको कोई उस scheme का बेनिफिट लेना है, तो बीच में कोई नहीं आएगा, गवर्नमेंट सीधे बैंक से जो कि करंट अकाउंट है, सेविंग अकाउंट उनके जो है कि श्यामलाल के जो कि अकाउंट में जो है कि ट्रांसफर कर देती है। इसी चीज को लेकर के न्यूज में आया हुआ है DBT. DBT का मतलब है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी एक अपनी रिपोर्ट पब्लिश की है, उसमें कहा है कि कुछ अमाउंट हमने DBT से बचा लिया। मतलब कैसे बचा लिया, क्या उसने ट्रांसफर नहीं किया या फिर जो कि और कुछ रीजन की वजह से किया। तो इससे पहले मैं कुछ और बताऊं, हम राजीव गांधी को याद करते हैं। राजीव गांधी का बहुत ही फेमस कोड है कि अगर हम कोई अपना पैसा एक रुपया सौ पैसा अगर गरीब के यहाँ भेजना चाहते हैं तो गरीब के यहाँ जाते जाते पंद्रह पैसा ही बस पहुंचता है। मतलब सौ रुपया देते हैं तो केवल पंद्रह रुपया जो कि गरीब के खाते में पहुंचता है। एट्टी फाइव रुपीज जो है कि ये बीच के जो लोग हैं, बिचौलिया लोग हैं, इसको जो कि खा जाते हैं। इस चीज को लेकर के जब DBT आया, direct benefit transfer 2013 में आया और एक पायलट प्रोजेक्ट के रूप में आया। 2014 में जब गवर्नमेंट चेंज हुई तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको पूरा जो है कि होल मतलब ओवरऑल जो है कि ऑल इंडिया लेवल पे इंप्लीमेंट कर दिया। तो यहाँ पे जो मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ आप लोगों के साथ, तो DBT को लेकर के डिस्कस करने वाला। तो DBT में सबसे पहले देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा है कि 2.73 लाख करोड़ रुपीज हमने जो कि सेव किया है। ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का ये डाटा है, इस वजह से यह इंपॉर्टेंट बन जाता है। अब हम देखेंगे कि रियल में DBT है क्या। सपोज करिए कोई बैंक है, यहाँ पे बैंक है और एक कोई बेनिफिशियर है यहाँ पे, ठीक है, और एक क्या काम कर रही है, ये सीधे जो कि ले जा करके इनके बैंक के अकाउंट में ट्रांसफर कर रही है। सपोज करिए कि आपने अपने पापा से बोला, पापा से कि पापा आप हमें जो है ना कि आप पांच हजार रुपया दे दीजिए। तो पापा क्या कर रहे हैं, ऐसा है एक तो है कि किसी और को दे देंगे भाई ट्रांसफर करने के लिए, जो होते हैं दुकान में बैठे होते हैं एक हजार दो हजार पे दस पाँच रुपये जो कि ट्रांसफर करते हैं। दूसरी चीज, पापा का खुद ही अकाउंट हो, अपने बेटे के अकाउंट में जो कि सीधे जो कि ट्रांसफर कर दे, बीच में उसका काम खत्म कर दे। वैसे ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आप सीधे जो बेनिफिशियर हो उनके अकाउंट में ट्रांसफर कर देती है। और जो 1980 के आसपास राजीव गांधी का एक कोड आया हुआ था कि हम अगर 100 पैसे, ठीक है, अगर 100 पैसे अगर हम किसी को सेंड करते हैं तो उसका 15 पैसा ही जो है कि बेनिफिशियर के पास जाता है। तो इस वजह से आप समझ लीजिए कि ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। दूसरी चीज़ है, इसके लिए होना क्या चाहिए, आपका आधार कार्ड आपके बैंक अकाउंट से लिंक होना चाहिए और जो आप सब्सिडी ले रहे हो उसके लिए आपको पता होना। सपोज करिए आप एलपीजी सिलेंडर लेते हैं मार्केट में और जो कि आपको जो कि सीधे आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है जो कि पैसा, बात समझ रहे हो। और दूसरी चीज ये है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि इसमें कुछ डाटा दिया गया है कि direct benefit transfer को लेकर के कि इसको आइडेंटिफाई करा जाएगा, क्या कैसे करा जाएगा, सारी चीजें इसमें दी गई हैं। इसके बाद अगर हम बात करते हैं, इसमें भी डाटा के दिया गया, जैसे मान लीजिए कि अगर यहाँ पे देखता हूँ मैं कुछ और डाटा दिया गया होगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे शुरू करूंगा आप लोगों के साथ कि 2013 में इसको आज ये पायलट प्रोजेक्ट के रूप में चालू किया गया था 43 डिस्ट्रिक्ट में, डिस्ट्रिक्ट में। उसके बाद 2014 में जो कि इसको एक्सपेंड कर दिया गया पूरे भारत में, और 2015 तक आप लगभग बता सकते हैं अच्छी खासी जो scheme जो कि इसके अंतर्गत आ गई। और अभी 2020 तक अगर बात देखा जाए तो बहुत नंबर ऑफ the scheme जो कि direct benefit transfer की आ रही है। जैसे मान लीजिए आपको एलपीजी, एलपीजी का कनेक्शन मिला हुआ है तो गवर्नमेंट क्या करेगी, गवर्नमेंट सीधे आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर देगी आपका पैसा, आप जाकर के वहां से एलपीजी सिलेंडर जो कि खरीद सकते हो। तो ये बेनिफिट था। इसके बाद अगर हम यहाँ पे देखते हैं कि कैसे DBT scheme है और scheme सेंट्रल गवर्नमेंट एंड जो कि centralnodalofficer होते हैं वो जो है कि सीधे ट्रांसफर करते हैं जो बेनिफिशियर होते हैं उनके अकाउंट्स में, उनका डिटेल वेरिफिकेशन करके। और इन सारी चीजों के लिए आपके पास आपका आधार होना चाहिए। सबसे पहले बात आधार, आधार होना चाहिए, आपका एक बैंक, बैंक अकाउंट होना चाहिए। बात समझ रहे हो। एक चीज मैं और यहाँ पे इंक्लूड करूंगा, शुरू में चला हुआ था 2014 में, 2014 में कि जन धन योजना लेकर के शुरू हुआ था कि भाई आप जन धन योजना कर लेंगे तो आपको बेनिफिट जो होगा गवर्नमेंट का आपके ट्रांसफर जो कि आपके जन धन अकाउंट में हो जाएगा। बट ये पूरी तरह से बेकार सिद्ध हो गया, जो कि काम नहीं आ रहा है। ठीक है, मतलब क्या है कि जैसे मान लीजिए ये जो कि ट्रिनिटी पे काम करता है, जो हमारा direct benefit transfer होता है ट्रिनिटी पे करता है। ट्रिनिटी पे क्या करता है, आपका आधार होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, फिर इसके बाद आपका मोबाइल नंबर होना चाहिए, फिर उसके बाद आपका एक बैंक अकाउंट होना चाहिए। ठीक है, आप इससे जो कि लिंक से करा सकते हो। तो इसको ट्रिनिटी, जिसको जैन जैम के नाम से जानते हैं, ट्रिनिटी को जैम, जैम के नाम से जानते हैं, जन धन, आधार और मोबाइल नंबर तीनों जो कि ट्रिनिटी से कनेक्ट कर दिया जाएगा। जैसे आप कोई बैंक अकाउंट, बैंक अकाउंट अगर जाते हो ओपन करवाने तो उसमें आपको क्या लगता है, पहले बात आपका आधार कार्ड लगता है, पैन कार्ड लगता है, उसके साथ आपका एक मोबाइल नंबर होना चाहिए। अगर आप पढ़े लिखे हो तो आपका एक ईमेल भी लगता है। फिर उसके बाद आपका एक बैंक अकाउंट जो कि ओपन हो जाएगा, ओपन होगा, फिर गवर्नमेंट जो है कि आपका सीधे सीधे आपके अकाउंट में आपका बेनिफिट ट्रांसफ़र कर देगा। बात समझ रहे हो? तो उसमें किसी बिचौलिए प्रधान या लेखपाल की ज़रूरत नहीं होती है कि ये जो कि आपको करे। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ इसको लेकर के कि जनरली ये कैसे देखिए, यहाँ पर shifting the government money transfer scheme को लेकर के ट्रेडिशनल क्या होता था, एक एजेंसी होती फिर पुअर होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है, बीच में कोई एजेंसी नहीं है जब अब सीधे मनी गवर्नमेंट से जो कि पुअर के अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाती है। बेनिफिट क्या होता है, डायरेक्ट पुअर के अकाउंट में चला जाता है और करप्शन जो कि कम होता है, फिर उसके मनी यूटिलाइज जो होता है टारगेटेड होती है। और इसके बाद अगर हम यहाँ पे देखते हैं, देख सकते हो डायरेक्ट बेनिफिट जैसे pahal scheme है जो एलपीजी कनेक्शन के लिए पीडीएस है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, फिर मनरेगा में जो लोग काम कर रहे हैं उनके अकाउंट में सीधे ट्रांसफर हो जाता है। लेकिन कुछ प्रॉब्लम से भी आती है, जैसे मूडी ने अभी एक रिपोर्ट के अनुसार ये कहा है कि जो direct benefit transfer या फिर जो आधार बेस्ड आपका ओटीपी से लिंक करके बेनिफिट scheme दी जा रही है, इसमें कहीं ना कहीं आपको ये यहाँ का क्लाइमेट जो हॉट एंड ह्यूमिड है ये सस्टेनेबल या फिर सूटेबल नहीं फॉर that, तो इस वजह से यहाँ पे भी ये प्रॉब्लम है। अब यहाँ पे हम सब जो डिस्कस करने जा रहे हैं जनरली में बेनिफिट क्या होगा, बेनिफिट इसके लिए क्या है। बेनिफिट सबसे पहले देखिए जो कि टारगेटेड लोगों के पास जो कि ये ट्रांसफर होगा आपका पैसा, बात समझ रहे हो, जो ट्रांसफर होगा उनके फंड्स जो कि ट्रांसफर होगा, रूडिड करप्शन जैसे वो ट्रांसफर पैसा जो है कि टारगेटेड लोगों के पास आएगा, फिर करप्शन है, करप्शन जो है कि कम हो जाएगा, ठीक है, और ट्रांसफर जो कि जल्दी से होगा और तेजी से किया जाएगा। उसके बाद बोलते हैं फाइनेंशियल, फाइनेंशियल इंक्लूजन, इंक्लूजन आएगी। फाइनेंशियल इंक्लूजन क्या है, हर व्यक्ति के पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए और इसको लेकर। फिर उसके बाद आप होगा बेटर मॉनिटरिंग, बेटर मॉनि-, मॉनिटरिंग होगा, बात समझ रहे हो। इसके बाद अगर हम और भी इसके बारे में बात करें तो एम्पावर करेगा जो सिटीजन्स हैं, जो, जो, जो सिटीजन है इनको जो कि एम्पावर करेगा कैसे, जैसे कि अगर कोई पुअर व्यक्ति है, पुअर व्यक्ति अगर कि अगर अकाउंट में डायरेक्ट जो कि आप बोल सकते हो ट्रांसफर हो जाता है पैसा गवर्नमेंट बेनी scheme का, तो अपनी जो ये है नीड, नीड को जो कि रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल कर लेगा, बात समझ रहे हो। तो ये था बेनिफिट का। फिर उसका कुछ challenges आई भी हैं। challenges मैं अगर यहाँ पे बात करूँ आप लोगों से कि challenges, challenges क्या क्या है। challenges सबसे पहले देखिए identification में है, identification में है कि रियल में identification कैसे है, कि जैसे मान लीजिए कोई आधार कार्ड के बेस पे गया, वहां पे उसका अंगूठा ही मैच नहीं कर रहा। दूसरी चीज ये भी है कि lack of, lack of infrastructure, आधारभूत संरचना की जो कि कमी है, जैसे इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, इंटरनेट अवेलेबिलिटी नहीं है, कंप्यूटर नहीं है वहाँ पे, तो इस वजह से भी दिक्कत आएगी। इसके बाद अगर और भी बात किया जाए इसमें कंप्लीट का ऑपरेशन, जो ऑपरेशन ऑपरेशनल इशू होता है टेक्निकल, उसमें दिक्कत आती है। फिर उसके फाइनेंशियल इंक्लूजन की, जो अभी मान लीजिए आप अगर रूरल एरिया में जाते हो, तीसरा में आप देख लीजिए lack of the financial inclusion, financial inclusion उनका मतलब कि आप अगर रिमोट एरिया में चले जाइए गाँव में, तो वहाँ पे अभी आपको एटीएम, बैंक्स वगैरह की जो कि उतनी फैसिलिटी नहीं देखने को मिलेगी। तो इस वजह से और भी दिक्कत आ रही है। आप उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हो बट पता चले रिमोट एरिया में बैंक्स ही नहीं है, एटीएम ही नहीं है, तो कहाँ से वो पैसे विड्रॉ करेंगे या जो भी कुछ करेंगे। इसके बाद अगर मैं बात करूँ अब ग्रीवेंस से डिजिटल डिविडेंड लिटरेसी, डिजिटली जो कि लिटरेट लोग नहीं है, बहुत से पढ़े लिखे भी लोग हैं जो कि ये डरते हैं इसमें क्या बोलते हैं जो कि डिजिटलाइजेशन को अडॉप्ट करने के लिए। डिजिटल मतलब कोई स्मार्टफोन कुछ भी करते हैं, जैसे मान लीजिए कि अगर मैं बात करूं तो उसमें जनरली लोग बात करते हैं, जैसे चाय बेचने वाला भी आपका यूपीआई से जो कि पेमेंट लेता है क्यूआर कोड क्रॉस करके और स्कैन करके, बट बहुत से ऐसे भी लोग होते हैं होते हैं कि जो गरीब लोग हैं, अगर वो पैसे इससे लेते हैं ना तो वो ट्रांसफ़र भी नहीं करते हैं और उनको जो कि उल्टा सीधा जो कि पट्टी पढ़ा करके उनसे जो है कि अपना पैसा ले लेते हैं। जैसे मान लीजिए ट्रांसफ़र किए और वो दिखाई हुए देखो ट्रांसफ़र हो गया, अब वहाँ पे हाँ दिखा रहा बट उन्होंने किसी और का स्क्रीन दिखा रखा है, ठीक है। तो जो गरीब लोग होते हैं या फिर लोग लिटरेट नहीं हैं, इलिटरेट हैं, मतलब पढ़े लिखे नहीं हैं डिजिटली, तो उनके लिए दिक्कत हो जाती है। तो ये direct benefit transfer के बारे में बात किया हमने कि जो रियल में क्या है, और आज जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपना डाटा दिया है, लगभग 10 साल के आसपास पूरा भी हो गया, 2013 में 23 चल रहा है। तो ये हमारा था आज का डिस्कशन direct benefit transfer को लेकर के। कोई डाउट्स क्वेरी होगी तो नो डाउट्स आप जो कि कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो। और तब तक के लिए thank you, thank you very much discussion. जय हिंद, जय भारत।